आज की इस वीडियो में जानेंगे किस तरह से WhatsApp backup काम करता है। कई बार जब हम नया मोबाइल फोन खरीदते हैं और उसमें WhatsApp चलाते हैं या हमारा WhatsApp डिलीट हो जाता है और दोबारा से हम WhatsApp चलाते हैं, रजिस्टर करते हैं, तो हमारी Chats नहीं आती और इसी वजह से हमारी काफ़ी सारी पर्सनल Chats होती हैं या इंपॉर्टेंट Chats होती हैं जो डिलीट हो जाती हैं और हम उन्हें रिकवर नहीं कर पाते। लेकिन WhatsApp backup के थ्रू आप उन्हें रिकवर कर सकते हैं, फिर चाहे आप मोबाइल चेंज कर दें या आप दोबारा से डिलीट करके WhatsApp को यूज करें, आपकी Chats डिलीट नहीं होंगी, आप उनको रिकवर कर पाएंगे किसी भी मोबाइल फोन में। इस प्रोसेस को जानने के लिए वीडियो पर बने रहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट गाइड करूंगा और पूरा सेटअप बताऊंगा किस तरह से आप WhatsApp backup का यूज करके अपनी Chats को रिकवर कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं हूं अहमद हुसैन और आप देख रहे हैं TecHelper Husain चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके लिए सिंपली आपको आ जाना है अपने WhatsApp में और आप उसको अपडेट भी कर कर रखें। उसके बाद सिंपली three डॉट पर क्लिक करना है, settings में आना है और यहां से आपको Chats में आ जाना है। Chats में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है और यहां पे आपको एक ऑप्शन मिलता है chat backup करके, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहां से मैं आपको वो प्रोसेस बता रहा हूं जिससे आप यहां अपने WhatsApp backup को, जो Chats का बैकअप है, उसको इनेबल कर सकते हैं, सेटअप कर सकते हैं। तो सबसे ऊपर आप देख रहे हैं backup settings आ गई हैं और यहाँ पे लोकल दो बजकर तीन ए एम ऐसा करके आ रहा है। साथ ही यहाँ पे आ रहा है लास्ट बैकअप नेवर, कभी भी यहाँ से बैकअप नहीं हुआ है। काफी सारे लोगों का ऐसा ही होता है। तो यहाँ पर बैकिंग अप मैसेज करके आएगा, लेकिन यहाँ से बैकअप आपका नहीं होगा। बहुत सारे लोग यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे Google account वाला जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो यहां पे आपको क्लिक करना है और यहां से आपको एक Google account को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहां पे आप देखेंगे काफी सारे आपको अकाउंट्स देखने को मिल रहे हैं। मैं इस पर क्लिक कर देता हूं यहां पे, और यहां पे आ जाता है ऑथेंटिकेटिंग और यहां से इस तरह का प्रोसेस होगा, फर्स्ट टाइम में होगा। उसके बाद वो ईमेल आईडी आपके मोबाइल फोन में लॉगिन होनी भी जरूरी है। तो आपको सिंपली यहां अलाउ पे क्लिक करना है। मैंने यहां से ऑथेंटिकेट कर दिया है। अब यहां पे हमारा ये स्वास्थ्य ऐसा कुछ करके आ रही है हमारी ईमेल आईडी, तो यहाँ पे हमारा Google account यहाँ पे लिंक हो गया। अब जो दूसरा ऑप्शन है वो है backup to Google Drive, यानी Google Drive में आपका बैकअप जाएगा। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेवर का, यानी कभी भी आपका बैकअप ना हो। दूसरा मिलेगा कि जब आप चाहें, यहाँ पे डेली कर सकते हैं, वीकली कर सकते हैं, मंथली कर सकते हैं। तो अगर आपके घर में वाईफाई है या आपके पास बहुत डेटा होता है नेट का, जो आपको डेली डेटा मिलता है सिम में, तो अगर आप चाहते हैं तो इसको मैं तो ये कहूंगा आप डेली पर ही सिलेक्ट करके रखें। और अगर आप डेली नहीं चाहते वीकली कर सकते हैं या फिर मंथली कर सकते हैं। बाकी मैं यहाँ पे डेली करता हूं। और उसके बाद में यहाँ पे आता है तीसरा ऑप्शन इंक्लूड वीडियोस का। तो आप वीडियोस को अवॉइड करें, यानी बैकअप में वीडियोस ना लें, वरना आपकी स्टोरेज जो है वो फुल हो जाएगी। और जी ड्राइव जो है अभी हमको सिर्फ पंद्रह जीबी फ्री देता है, तो अगर आप यहाँ पे इंक्लूड वीडियोस करेंगे तो बैकअप ज्यादा बनेगा और फिर वो आपका बैकअप नहीं हो पाएगा जी ड्राइव में।
और उसके लिए फिर आपको जो है चार्जेस ज्यादा देने होंगे, यानी फ्री स्टोरेज लेनी होगी। तो यहाँ पे आप इसको अवॉइड करें। और उसके बाद यहाँ पे एक लास्ट ऑप्शन आता है बैकअप यूज इन कैलकुलर, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करके रखना है। इसका फायदा ये होता है कि अगर आपके पास में काफी नेट है, आप ज्यादा यूज नहीं करते हैं, तो उसको क्लिक करके रखें, फिर ये डेली बैकअप जो है आपके मोबाइल इंटरनेट से ही ले लिया करेगा। और अगर आप इसको ऑफ रखते हैं तो यहां पर आपका जो बैकअप है वो सिर्फ वाईफाई कनेक्ट होने पर ही होगा। तो यहाँ पे मैंने सारी settings कर दी है। अब सिंपली मैं एक बार यहाँ बैकअप पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे आ जाता है बैकिंग अप मैसेजेस, और ऊपर आप देखेंगे एक ऐसे लाइन चल गई है, यहाँ पे आ रहा है प्रिपेयरिंग Google Drive backup. तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट आपको करना है अगर आप मोबाइल डेटा के साथ यूज कर रहे हैं या वाईफाई के साथ यूज कर रहे हैं। यहाँ पे आप देखेंगे हमारा अपलोडिंग दिखा रहा है 3.2 MB of 98 MB, यानी अट्ठानवे एमबी का हमारा टोटल बैकअप बना है। जैसे ही एक बार फाइनल हो जाता है मैं आपको आगे का स्टेप बता देता हूं। अब यहां पर आप देखेंगे तो हमारा बैकअप पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे आ गया है लास्ट बैकअप हमने लिया है चार बजकर तैंतीस मिनट पर पीएम, और यहाँ पे साइज हमारा 98 एमबी का आ रहा है। Google account हमें शो कर रहा है, backup to Google Drive daily हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर रखा है। मैं इसको दिखा देता हूं आपको कहां पर ये डेटा शो होगा। तो हम यहाँ से कट कर देते हैं और यहाँ से हम आ जाते हैं अपनी ड्राइव वाले ऑप्शन में। ड्राइव में आएंगे तो यहाँ पे मैं चेक कर रहा था, यहाँ पे हम three डॉट पे क्लिक करेंगे। मेक श्योर कीजिएगा कि यहाँ पे आपकी ही जीमेल आईडी जो है वो लॉगिन हो, यानी दूसरा अकाउंट लॉगिन ना हो। यहाँ पर ये चेक कर लीजिएगा कि जो Google account आपने WhatsApp में डाला है वही यहाँ पे लॉगिन हो। उसके बाद आपको यहाँ आना है और बैकअप्स में आ जाना है। तो यहाँ पर एक बार प्रोसेस लेके आपको दिखा देगा WhatsApp, और ये हमारा मोबाइल नंबर दिखा रहा है और साथ ही बैकअप दिखा रहा है, और लास्ट बैकअप चार बजकर तैंतीस मिनट पर लिया हुआ है। तो इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं your chats and media including photos, videos, audio and documents, ऐसा करके सारा जो है वो बैकअप हो चुका है। इस तरह से दोस्तों आप इसका बैकअप ले सकते हैं। बैकअप लेने के बाद अब क्या है कि अब आपका डेली बेसिस पे यहाँ पे बैकअप होता रहेगा। और यहाँ पे हमने नेट को भी जो है मोबाइल डेटा को इनेबल कर रखा है, तो मोबाइल डेटा से ही ये हमारा बैकअप रोजाना लेता रहेगा। साथ ही हमने वीडियोस को अवॉइड करना है। अब जैसे रोजाना यहाँ से बैकअप हमारा होगा तो अगर हम मोबाइल फोन चेंज करते हैं या फिर हमारा WhatsApp डिलीट हो जाता है और हम दोबारा से यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर के थ्रू रजिस्टर करते हैं WhatsApp पे, तो यहीं पे हमें एक रिस्टोर का ऑप्शन आता है। सिंपली रिस्टोर पे क्लिक करके आप अपनी सभी Chats को, सभी डेटा को रिकवर कर सकते हैं। यही वो फीचर है, यही वो ऑप्शन है जिसके थ्रू आप अपने WhatsApp की Chats को बैकअप कर सकते हैं। सो I hope दोस्तों वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। इसी तरह की और इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटे का बटन भी जरूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।